Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
पूरी दुनिया कोरोना वायरस की महामारी से लड़ रही है और उसी लड़ाई को अब अजमेर के अंदर भी देखने को मिला है, जहां पर हम इस वक्त यहां मौजूद हैं ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह के बाहर। और इस दरगाह को 808वां उर्स हाल ही में ख़त्म हुआ है और आज से इसको जायरीनों के लिए बंद कर दिया गया है। जायरीनों का प्रवेश यहाँ पर नहीं होगा। पुलिस के जवान यहाँ पर तैनात हैं। इस वक्त अजमेर एसपी कुंवर राष्ट्रदीप सिंह इस वक्त अंदर हैं, अंदर बातचीत कर रहे हैं। और जायरीनों के लिए ये काफ़ी लंबे अरसे बाद है, आठ सौ आठवां उर्स ख़त्म हो गया है और उसके बाद ये पहला मौका ऐसा है जब कोरोना वायरस की दहशत दहशत से, महामारी से दरगाह को पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। हालांकि ये जो गेट है ये गेट खुला हुआ रहेगा, लेकिन यहाँ पर किसी भी प्रकार से कोई भी जायरीन इस वक्त यहाँ पे अलाउड नहीं होगा। धारा 144 लगी हुई है पूरे राजस्थान के अंदर और अजमेर के अंदर सख्ती से इसकी पालना करवाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि लगातार पूरे देश से जो जायरीन हैं वो अजमेर ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह में पहुँच रहे थे। लेकिन अब जो राजस्थान पुलिस है, अजमेर पुलिस है, उन्होंने सख्ती बरतना शुरू कर दी है। धारा 144 की कड़ाई से पालना करवाई जाएगी। भीलवाड़ा का जो केस सामने आया और उस केस के बाद में एहतियात बरता जा रहा है और उस एहतियात के चलते ही पूरी दरगाह को खाली करवा लिया गया है। जायरीन जितने भी यहाँ पर मौजूद थे उन सबको अपने अपने घर रवानगी के लिए कह दिया गया है, क्योंकि रेलवे और रोडवेज भी बस और ट्रेन को बंद कर रही है, बंद जो सेवाएं हैं उनको रोक रही हैं। कई ऐसी जगह है जहाँ से जायरीन जब आ रहे हैं तो हो सकता है कि यहाँ से जाते वक्त उनको वो सेवाएं ना मिले। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि किसी भी प्रकार की अफवाहों पर आप ध्यान ध्यान ना दें। और एक बात अजमेर एसपी कुंवर राष्ट्रदीप सिंह ने मीडिया से बातचीत के दौरान ये स्पष्ट कर दी है, क्लियर कर दी है कि बाज़ार ज़रूर बंद रहेंगे, लेकिन आ, किसी भी प्रकार से जो राशन की सामग्री है, दूध की हुआ, सब्जी की जो दुकानें हुई, ये बंद नहीं होगी। आपको पैनिक होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और आ, ये तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, बाज़ार आपको दिखाते हैं, दरगाह बाज़ार है पूरा, ये ये पूरा आ, पूरा खाली हो चुका है, बिल्कुल बंद है। इस तरफ की मैं आपको तस्वीर दिखा देता हूँ। कुछ आ, लोग ज़रूर यहाँ पर हैं जो यहाँ के खादिम हैं, जो जस्ट अभी यहाँ से बातचीत करने के बाद बाहर आए हैं। अब आ, देखना यह है कि आगामी जो एक हफ्ते का वक्त है, उस एक हफ्ते तक इस बाज़ार की जो स्थिति है क्या वो ऐसी ही रहती है या इसमें आ, कुछ लोग एहतियात बरतेंगे या नहीं बरतेंगे, ये देखना होगा। लेकिन प्रशासन की ओर से, सरकार की ओर से स्पष्ट दिशा निर्देश हैं कि धारा 144 की कड़ाई से पालना करवानी है, अधिकारियों को करवानी है। और MTTV India भी सभी दर्शकों से ये अपील करता है कि धारा 144 की आप पालना करें। घर से तभी बाहर निकले जब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, अन्यथा घर घर से बाहर ना निकले। अब आप सुन लीजिए कि अजमेर एसपी कुंवर राष्ट्रदीप सिंह क्या कह रहे हैं, क्योंकि एक मैसेज बहुत सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रहा है जिसमें ये कहा जा रहा है कि अजमेर के दरगाह इलाके के अंदर कर्फ्यू लग गया है, लेकिन कर्फ्यू जैसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। कर्फ्यू जो चीज़ होती है वो बहुत अलग चीज़ होती है जो आपात स्थिति में लगती है, युद्ध जैसी स्थिति जब हो जाती है, झगड़े दंगे फसाद जैसी जब चीज़ें होती हैं तब कर्फ्यू जैसी चीज़ लगती है। लेकिन यहाँ पर कर्फ्यू जैसी किसी भी चीज़ को नहीं है। इस चीज़ को केवल और केवल आप इस चीज़ से लें कि ये धारा 144 की कड़ाई से केवल पालना कराई जा रही है, वो भी आम जनता के हित के लिए। चलिए अब आप सुन लीजिए कि अजमेर एसपी कुंवर राजदीप सिंह क्या कह रहे हैं।
देखिए, दरगाह में 11 गेट हैं, जिनमें से 10 गेट पूरी तरह से बंद कर दिए गए हैं। दरगाह में आज से सभी तरह से जो भी आम ज़ायरीन आते हैं उनका प्रवेश बंद कर दिया गया है। अब कोई भी आम ज़ायरीन यहाँ पे नहीं आएंगे। यहाँ से लगातार अनाउंसमेंट किया जा रहा है कि जो भी लोग कहीं अगर बाहर से आए हुए हैं, आसपास कहीं रुके हैं, तो वो वापस अपने अपने ठिकानों को लौट जाएं, क्योंकि अब दरगाह में आगे कम से कम 31 मार्च तक कोई भी ज़ियारत करने का उनको मौका नहीं मिल सकता है। इस बात को लगातार अनाउंस किया जा रहा है। उनकी एंट्री पूरी तरह बंद कर दी गई है। केवल एक गेट जो कि निज़ाम गेट है, उस गेट के थोड़े पोर्शन को खुला रखा जाएगा ताकि जो खादिम और हजरात हैं जो कि नियमित रस्म करते हैं यहाँ पर, उनकी नियंत्रित संख्या अंदर जा सके और वो वहाँ पर जो भी उनकी रस्में हैं उसको अदा कर सकें और बाकी आम जायरीनों का प्रवेश पूरी तरह प्रतिबंधित रहेगा। जो लोग अंदर जाएंगे उनके बारे में भी लगातार संख्या नियंत्रित रखी जाएगी ताकि जो नियम निर्धारित किए गए हैं, भीड़ भाड़ नहीं होने वाली जो बात है जिसको कि लेकर के आदेश निकाला गया है, उसकी पूरी पालना सुनिश्चित की जा सके।
खादिमों की तरफ से कोई सहमति बनी है अभी?
देखिए, खादिमों के जो हमारे सीनियर्स हैं अंजुमन के और दरगाह कमेटी के, उनसे बात हो गई, उन्होंने अपनी सहमति दी है। लेकिन इसके बाद भी हम खादिमों के साथ में, मैं यहाँ पर पर्सनली हूँ, थोड़ी देर में खादिमों के साथ अलग से बात करूँगा और उन्हें क्या आवश्यकता है, क्यों ये किया जाना ज़रूरी है और क्या सिचुएशन है कोरोना को लेकर पूरी दुनिया में, उसके बारे में मैं उन्हें थोड़ा सा अवेयर करूँगा और उन्हें ये बताया जाएगा कि किस तरह से ये किया जाना इस समय हर तरह से ज़रूरी है। यहाँ पर केवल बात सहमति की नहीं है, क्योंकि अब ये आवश्यकता इंसान की ज़िंदगी से जुड़ी हुई हो गई है, इसलिए हम इसको हर तरह से लागू कराएंगे। थोड़ी सख्ती करनी पड़ेगी तो हम वो सख्ती भी करेंगे। इसमें हम कोशिश यही करेंगे कि सभी लोग जो हैं इस चीज़ को समझें और अपनी समझ के अनुसार हमें सहयोग प्रदान करें। सहयोग के स्तर पर हम उनसे हर तरह से बात करने को तैयार हैं। वो बात का प्रयास आ, कल भी हमने किया था, आज भी दिन में मीटिंग के द्वारा बात हुई है। और जो अन्य खादिम हैं जिनको कि शायद उतनी समझ नहीं है, जो नहीं जानते कोरोना की समस्या एक्चुअली में कितनी बड़ी है, उनके साथ मैं भी चर्चा करके उन्हें इस पूरी समस्या से अवगत कराऊंगा और कोशिश करेंगे कि सभी लोग सहमति से, अपनी रजामंदी से हमारे साथ आ जाएं। लेकिन फिर भी अगर कोई विरोध करता है तो फिर जो लीगल कार्रवाई है वो ली जाएगी, किंतु कहीं पर भी हम भीड़ भाड़ ऐसी एकत्र नहीं होने देंगे जो कि कोरोना जैसी समस्या को बड़ा करने या फिर हमारे सामने एक नई चुनौती के रूप में महामारी को फैलाने के में किसी भी तरह का सहयोग महामारी को फैलाने में कर रहा हो, ऐसे किसी भी व्यक्ति को कोई भी परमिशन नहीं दी जाएगी।
दरगाह क्षेत्र में कर्फ्यू जैसी हालात।
की चर्चा चल रही है।
जी देखिए, केवल दरगाह में नहीं, सभी जगहों पर 144 लागू किया गया है और उसमें बहुत स्पष्ट आदेश है, उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि कहीं पर भी कोई भी भीड़ एकत्र नहीं होगी, कोई भी प्रोग्राम लोग नहीं कर सकते हैं, किसी तरह का मेला, यहाँ तक कि धरना, ऐसा कोई भी कार्यक्रम व्यक्ति नहीं कर सकता है।
क्या लगता है कि
लोग अपने घरों से निकले, अपना सामान खरीदें, अपने ज़रूरत की सामानें चीज़ें वो ले सकते हैं, लेकिन वो कहीं पर भी एकत्र होकर के भीड़ के रूप में दिखाई नहीं पड़े, इसके स्पष्ट निर्देश दिए गए हैं। कर्फ्यू शब्द जो है वो कई बार लोगों को कंफ्यूज करता है। कर्फ्यू हमेशा ही किसी न किसी दंगे या फिर विपत्ति की स्थिति में सिचुएशन हैंडल करने के लिए लगता रहा है, इसलिए लोगों को इससे कन्फ्यूज़न होती है। मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि ये वैसी सिचुएशन नहीं है और ना ही हम वैसी किसी सिचुएशन को डील कर रहे हैं। हम एक ऐसी महामारी को डील करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे पूरा विश्व लड़ रहा है इस समय। तो कर्फ्यू बड़ा सरल शब्द हो जाएगा, इसमें इस्तेमाल करना मुझे लगता है उतना प्रासंगिक नहीं है। हमारी कोशिश है कि जो धारा 144 के तहत आदेश निकाला गया है, जिसमें कि भीड़ नहीं कहीं पर इकट्ठा होने देनी है, लोगों का मूवमेंट कम से कम करना है, बहुत सारी ट्रेनें, बहुत सारी बसेस कैंसिल की जा रही हैं ताकि लोगों के मूवमेंट पर कंट्रोल किया जा सके। ये सारा प्रयास उसी दिशा में है। एक कर्फ्यू कह करके हम, मुझे लगता है हम लोगों को कहीं भ्रमित ना कर दें, इसलिए ये शब्द इस्तेमाल करने से बचते हुए मैं कहना चाहूँगा कि हमें भीड़ भाड़ को रोकना है और आदेश बहुत ही स्पष्ट है कि कहीं पर भी गैदरिंग नहीं हो, क्योंकि कोरोना वायरस जो है वो गैदरिंग से फैलता है।
सर बाजारों को लेके कोई गाइडलाइंस हैं कि वो
देखिए, बाज़ारों को लेकर के आज भी हमारी व्यापारिक एसोसिएशन से बात हुई थी, उन्होंने स्वेच्छा से आगे बढ़ कर के बाज़ारों को बंद रखने पर सहमति व्यक्त की है। हमने उनसे रिक्वेस्ट की है कि वो ज़रूरत के सभी सामानों की दुकानें ज़रूर खोल करके रखें, जैसे कि मेडिकल के सामान हो गई, सब्जी की दुकानें हो गई या फिर ग्रॉसरी के सामान हुए, क्योंकि वो व्यक्ति की दिनचर्या से जुड़े हुए सामान होते हैं, उसकी ज़रूरत होती है, तो वो दुकानें अवश्य खोल करके रखें। बाकी उन्होंने खुद ये सहमति दी है। निश्चित रूप से बाज़ार थोड़ा बंद रहेगा तो लोग घरों से कम निकलेंगे और अगले दस दिन जो है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये दस दिन में अगर लोग कम संपर्क में आएंगे एक दूसरे के तो इस वायरस को फैलने से रोक।
हम्म। जी जनाब, क्या?
नहमदुसल्ली अला रसूल करीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़कीर दीवान सैयद ज़ैनुल आबिदीन अली ख़ान औलाद हुज़ूर गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह मुल्क वासियों से इसलिए मुखातिब है कि आज पूरी दुनिया के अंदर जिस मोहलिक बीमारी ने एक इस किस्म से जो फैलाव लिया है अपना और जिसकी वजह से दुनिया के एक सौ सत्तावन मुल्क की जो जनरेशन है, जो आबादी है, वो उससे मुतासर हुई है और कई हज़ार आदमियों ने अपनी जान को गंवाया है। इस को मद्देनज़र रखते हुए मैं आपसे सिर्फ इतनी अपील करना माकूल व मुनासिब समझता हूँ कि आप बराए मेहरबानी जो हुकूमत हिंद और सूबाई हुकूमतें जितनी भी हैं, उन्होंने इस मोहलिक बीमारी को मद्देनज़र रखते हुए जो कायदे कानून मुरत्तब फ़रमाए हैं और उसको आवाम तक पहुँचाने की भरसक कोशिश की है, उसके ऊपर अमल पैरा रहते हुए हम सूबाई हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत के साथ तआवुन करें। और जो अपने ज़ाती मफाद के ख़ातिर या किसी और वजह से जो धरने प्रदर्शन जगह जगह पर कर रखे हैं, उनके लिए मेरा सिर्फ इतना कहना मुनासिब होगा कि इस मौके के ऊपर ये अपने इख्तलाफात को भुला करके धरने प्रदर्शन को कुछ अरसे के लिए मुलतवी कर दें, ताकि हम महफूज रह सकें, हमारी आने वाली जनरेशन जो है वो महफूज रह सके और मुल्क के अंदर इस किस्म का पैनिक नहीं फैले। और जहाँ तक दरगाह का सवाल है और जो ज़िला प्रशासन है उसने जो मुनासिब कदम उठाए हैं वो अपनी मर्ज़ी से उन्होंने नहीं उठाए हैं। जहाँ तक मेरे को जानकारी मिली है कि उसके ऊपर स्टेट गवर्नमेंट ने जो डिसीज़न लिए हैं वो उनको कन्वे किया गया है और उसकी बेसिस के ऊपर उन्होंने ये स्टेप लिए हैं। लेकिन दरगाह से मुतल्लिक़ जितनी भी हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए उनको कॉन्फिडेंस में ले कर के वो फ़ैसले लिए हैं। लिहाजा दरगाह जायरीनों के लिए बंद की जा रही है, रस्मों के लिए बंद नहीं की जा रही है। रस्मों रिवाज जो तरीक़े चले आ रहे हैं वो कायम रहेंगे, वो रस्में अदा होती रहेंगी। और सिर्फ ज़ायरीन से इतनी दरख्वास्त की गई है कि वो बराए मेहरबानी अपने दौरों को मुलतवी कर दें और दो हफ्ते, तीन हफ्ते या 31 मार्च के बाद में वो अजमेर शरीफ का दौरा करें। और इसके लिए चूँकि मुख्तलिफ़ मकामात से जो ट्रेनें अजमेर शरीफ के लिए आती हैं उन ट्रेनों को भी कैंसिल कर दिया गया है। लिहाजा इन सब बातों को मद्देनज़र रखते हुए आप बराए मेहरबानी ये ख़याल ना करें कि दरगाह के ऊपर किसी किस्म का वो असर अंदाज़ हो और कोई इस किस्म की मजहबी जज्बात को ठेस पहुँचे। ये बिल्कुल ना तो मरकज़ी हुकूमत का ना सूबाई हुकूमत का।